Season four episode eight start होता है और हमें दिखता है कि Gus एक ओल्ड एज होम में डॉन सोलोमंगो को मिलने आया हुआ होता है। वो आकर बैठता है और उसे बोलता है कि जो ट्विंस थे वो मुझे प्रेशर कर रहे थे कि उन्हें वॉल्टर को मारना है, फिर मैंने ही उनको डीए एजेंट का नाम दे दिया। जब वो डी एजेंट को मारने गए तो मैंने ही फिर जब वो डी एजेंट को मारने गए फिर मैंने ही डी एजेंट को कॉल कर दिया और उसे एक अपर हैंड दे दिया। उसने एक ट्विन को वहाँ मार दिया और दूसरा हॉस्पिटल में था तो मैंने हॉस्पिटल में जाकर दूसरे को भी मार दिया। ये सब कार्टेल के बॉस को पता चल गया था। फिर मैंने पुलिस की रेड उस पर डाली और वह उसे भी मार दिया। कार्टेल को शक है पर वो कभी प्रूव नहीं कर सकते, इसलिए वो मेरे खिलाफ कुछ एक्शन नहीं ले सकते। ये सब सुनकर सोलोमांको का खून खोलने लगता है। फिर Gus वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें हॉस्पिटल में वॉल्टर दिखाया गया है। वॉल्टर अपने कैंसर टेस्ट करने के लिए कुछ महीनों में उसे आना पड़ता है। फिर वहाँ एक आदमी होता है, वो उससे बोल रहा होता है कि मेरे सब प्लान थे कि अब मैं ऐसा करूँगा वैसा करूँगा और डायरेक्टली मुझे कैंसर की खबर मिल गई और मेरे सब प्लान ख़त्म हो गए। वो बोलता है कि आप प्लान करो और भगवान आप पर हंसता है। वॉल्टर उस पर चिढ़ जाता है और बोलता है कि ये सब घटिया सोच है, मुझे भी कैंसर डायग्नोस्ड हुआ था वन ईयर पहले, पर तब मैंने सब मेरे हाथ में ले लिया। मुझे जो करना था वो मैंने किया और मेरी लाइफ में जिस तरह से जीना चाहता था उस तरह से मैं जी रहा हूँ। डेथ को कभी ना कभी आने ही वाली है, तो उसको वो एम्ब्रेस कर रहा होता है, ये वो उसको बताता है। Gus को फिर सब डीए एजेंट्स का कॉल आता है और उसे मिलने के लिए बुलाया जाता है। Gus जब उनसे मिलने जाता है तो वो उसको एक क्वेश्चन पूछते हैं कि हम एक केस को इन्वेस्टिगेट कर रहे थे तो वहाँ हमें तुम्हारे फिंगरप्रिंट्स मिले। फिर Gus ही बोलता है कि ये केस गेल का था। Gus उनको बताता है कि गेल को मैं अच्छी तरह से जानता था, गेल बहुत ही स्मार्ट स्टूडेंट था, तो इसलिए उसका जब एजुकेशन चल रहा था तो उसके लिए scholarship वगैरह भी मैंने स्पॉन्सर की। फिर वो बोलता है कि उसके बाद उसने कांटेक्ट ही नहीं रखा और कुछ महीनों पहले वो लॉस पोलोस में आया था। उसने मुझसे कांटेक्ट किया था और मुझे बोला कि तुम मेरे साथ डिनर के लिए आओ। जब मैं वहाँ डिनर के लिए गया तो उसने मुझसे पैसों की डिमांड की। वो एक बिजनेस अपॉर्चुनिटी मुझे देने वाला था, पर मैंने उससे इनकार कर दिया, इसलिए मेरे फिंगरप्रिंट्स उस पर उसके अपार्टमेंट पर हो सकते हैं। फिर Hank ने Gus का बैकग्राउंड चेक वगैरह सब किया होता है, तो Hank उससे पूछता है कि तुम इमिग्रेट हुए थे यहाँ यूनाइटेड स्टेट्स में, पर जब जिस कंट्री में तुम रह रहे थे उस कंट्री में तुम्हारा कोई भी रिकॉर्ड नहीं है, तो ये कैसे हो सकता है। फिर Gus उसे बोलता है कि मैं जब उस कंट्री में था तब हम सबको पता है कि वो कंट्री कभी भी अच्छे से रिकॉर्ड वगैरह नहीं रखती। वो उसे बोलता है कि अगर तुम अच्छे से और एक बार ढूंढोगे तो तुम्हें सब मिल जा सकता है। वो उसे गेल का मर्डर जब हो रहा था तब वो कहा था ये भी पूछते हैं। उसके पास डायरी होती है जिसमें अपॉइंटमेंट होती है, वो वो देखता है और बोलता है कि मैं एक चैरिटी फंडरेजर पर था। Gus फिर वहाँ से निकल जाता है। फिर सब डीईए एजेंट डिस्कस कर रहे होते हैं कि क्या उन्होंने Gus की स्टोरी बिलीव की, तो सबने उसकी स्टोरी बिलीव की हुई होती है, पर Hank को उस पर विश्वास नहीं होता। फिर हमें सॉल एंड्रिया उसके बेटे से मिलने आया हुआ दिखता है। वो उनको एक वीकली पैकेज देता है जिसमें पैसे होते हैं। जेसी उन दोनों का ख्याल रख रहा होता है। वो एक नए हाउस में शिफ्ट हुए होते हैं, तो सॉल वो सब देखने आया हुआ। जब सॉल गाड़ी में आता है तो जेसी उससे पूछता है कि वो दोनों कैसे हैं, तो सॉल उससे बोलता है कि वो ठीक है, पर तुम्हें खुद जाकर देखना चाहिए। फिर जेसी घर में जा चला जाता है। फिर नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि स्काइलर जो सब पैसे होते हैं वो ड्राई क्लीनिंग के जो बैग्स होते हैं उसमें रखती है और उसको अच्छे से पैक कर कर घर के अंडरग्राउंड जो स्पेस होती है वहाँ रख देती है। फिर Hank और वॉल्टर फैमिली सब डिनर कर रहे होते हैं। फिर Hank वॉल्टर से पूछता है कि तुम्हारा रिजल्ट फिर से आया तो क्या हुआ, तो वॉल्टर बताता है कि सब ठीक है, मैं अभी भी रिमिशन में ही हूँ। फिर Hank उससे पूछता है कि एक मिनरल शो है कि क्या तुम मुझे वहाँ लेकर चलोगे, तो वॉल्टर उसे हाँ बोलता है। फिर वॉल्टर गाड़ी में होता है तो वॉल्टर उसे मिनरल्स के बारे में सब बोल रहा होता है। फिर Hank उसे बताता है कि हम मिनरल शो नहीं देखने जा रहे हैं, ये सिर्फ मैंने मरी को बोलने के लिए बोला था। वो फिर लॉस पोलोस आ जाते हैं। फिर Hank जो उसके पास लीड होती है Gus के अगेंस्ट, तो वो सब वॉल्टर को बताता है। वो वॉल्टर को बोलता है कि मैंने फिर एक ट्रैकिंग डिवाइस लिया है, उस ट्रैकिंग डिवाइस को तुम्हें Gus के कार पर जाकर उसे लगा देना है। तुम शूलेस बांधने की एक्टिंग करोगे और उसके कार पर जाकर ये ट्रैकिंग डिवाइस लगा दोगे। फिर वॉल्टर एक्टिंग करता है कि वो शूलेस बांध रहा है, पर वो ट्रैकिंग डिवाइस नहीं लगाता। वो अंदर जाता है और Gus से बात करता है और बोलता है कि ये जो ट्रैकिंग डिवाइस है ये मैंने नहीं लगाया। फिर Gus उसे बोलता है कि जाओ और इस ट्रैकिंग डिवाइस को लगा दो। फिर वॉल्टर वैसे ही करता है और फिर से गाड़ी में आकर बैठ जाता है। वॉल्टर को डर लग रहा होता है कि Gus Hank को मार देगा। फिर वो कैमरे पर जाकर बोलता है कि उसके Hank के पास कुछ भी नहीं है, वो तुम्हें हाथ भी नहीं लगा सकता। फिर वॉल्टर जेसी के पास आता है और बोलता है कि क्या तुम अभी भी Gus से नहीं मिले। जब जेसी घर में जाता है तब उसका फ़ोन बजता है। वॉल्टर उसका मैसेज रीड करता है। वो माइक का मैसेज होता है और उसे बोला हुआ होता है कि आज हम बॉस से नहीं मिलने वाले, उसका कुछ काम है। पर ये सब जेसी ने वॉल्टर को नहीं बताया हुआ होता। फिर वॉल्टर वहाँ से चला जाता है। माइक और Gus की कन्वर्सेशन हमें दिखती है। Gus उसे बोल रहा होता है कि कार्टेल से भी निपट सकता हूँ, पर एक ही बार अगर डीईए और कार्टेल दोनों हमारे पीछे है तो ये एक प्रॉब्लम हो सकती है। यानी कि अगर कार्टेल जब मूव कर रहा होगा या कार्टेल हम पर हमला कर रहा होगा तभी डीईए ने देख लिया तो बहुत ही बड़ा ट्रबल हो सकता है। फिर Gus उसे बोलता है कि हम इसका कुछ करेंगे। Gus फिर फिर से डॉन सोलोमंको को मिलने आता है। वो उसे बोलता है कि कार्टेल ने मुझे ऑफर दी है पर मैंने उसको ना बोल दिया है। डीए भी मेरे पीछे है और मेरे पास्ट को देख रहा है पर उसे कुछ भी नहीं मिलने वाला। उसे फिर एक स्टोरी याद आ रही होती है, वही हमें फ्लैशबैक में दिखाई गई है। ये हमें इसमें Gus ज़रा उसका यंग सेल्फ दिखाया गया है। एक्चुअल में लॉस पॉलोस वो और उसके पार्टनर, उसका जो एक फ्रेंड होता है उसका होता है। फिर वो दोनों हमें डॉन कार्टेल का जो बॉस होता है इलाडियो, उसके पास मीटिंग में हमें दिखा। उसी मीटिंग में डॉन सोलोमांका और ड्रग का जो नया बॉस था वो भी हमें दिखाया गया है। वो डॉन इलाडियो के लिए काम करते हैं। फिर जब इलाडियो वहाँ आता है तो वो उनके चिकन की बहुत ही तारीफ करता है। फिर वो उनको बोलता है कि तुम सिर्फ चिकन नहीं सेल कर रहे हैं। वो बोलता है कि जब हमारे आदमी तुम्हारे यहाँ जाते हैं तो वो उनके साथ। फिर Gus और उसका पार्टनर उसे बताता है कि हम सिर्फ एक तुम्हें सैंपल दे रहे थे, हम वो कुछ सेल वगैरह नहीं कर रहे, हमें तुम्हारे साथ काम करना है। वो बोलते हैं कि ये बहुत बड़ा मार्केट है, कोकेन से भी अच्छा ये मार्केट हो सकता है क्योंकि ये ज़रा एडिक्टिव है। वो बोलते हैं कि तुम कोकेन तो डील कर रहे हो पर अगर तुम्हारे नेटवर्क के साथ तुम मैथ भी सेल करो तो तुम ज़्यादा प्रॉफिट में रहोगे। तुम्हें कोकेन खरीदनी पड़ती है पर हम इसे सिंथेसाइज कर सकते हैं, ये पूरा आर्टिफिशियल प्रोसेस है, तो ये और भी ज़्यादा प्रॉफिट इसमें हो सकता है। कन्वर्सेशन में ये भी बात होती है कि Gus का जो फ्रेंड होता है वो एक्चुअल में Gus ने उसको स्पॉन्सर किया होता है उसके एजुकेशन के लिए। वो एक साइंटिस्ट होता है, उसने केमिकल इंजीनियरिंग भी की होती है। फिर डॉन इलाडियो Gus के फ्रेंड से बोलता है अगर तुम ये मैथ वगैरह सब खुद खुद कर सकते हो तो मुझे Gus की क्या ज़रूरत है। Gus फिर बोलता है कि मुझे डिसरिस्पेक्ट तुम्हें नहीं करना था, मैं सिर्फ तुम्हें सैंपल देना चाहता था, मैं तुमसे बात करना चाहता था, इसलिए मैंने तुम्हारे आदमियों को ये सब सैंपल वगैरह दी थी मैथ की। फिर Gus का फ्रेंड डर जाता है और बोलता है कि मैं Gus के बिना काम नहीं कर सकता, Gus बहुत ही इम्पोर्टेंट है मेरे ये सब ऑपरेशन के लिए। उसे लगता है कि अब डॉन इलाडियो Gus को मार देने वाला है, पर तभी उसी को डॉन सालामांका मार देते हैं। Gus बहुत ही डर जाता है। फिर इलाडियो उसे बोलता है कि एक ही रीज़न है कि तुम जिंदा हो, तुम्हारा जो पास्ट है इस वजह से तुम जिंदा हो। वो उसे बोलता है कि ये तुम्हारा चिली नहीं है। यही एपिसोड ख़त्म हो जाता है।